नागपुर में मेरे एक मित्र हैं लगबग 20 साल पुराने और बहुत अच्छे मित्र हैं अब तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं बहुत ज़्यादा पले लिखे भी है और बावा साहब डॉक्टर अमबेटकर की उन्होंने पूरी रिसर्च उन्होंने की है किताबें भी संग्रमी अच्छा चलाते हैं wise man है बुद्धी मान है शान्त है अच्छे हैं और चीजों को कैसे रखना चाहिए उनको पता होता है मेरी बाचीत उनसे हो रही थी तो बाचीत में एक बीच में बात आई जिसमें ये पता चला कि कए लोग उनकी इस बात के लिए आलोचना कर वो कहते हैं कि ये आदमी अभिमानी हो गया है और ये आदमी अपने आपको डॉक्टर अमबेटकर से भी आगे मानता है इस बात का उन्हें बड़ा कश्ट था बड़ी परशानी थी कि लोग इस तरह से आलोचना करते हैं दरसल मुझे इसमें कोई आलोचना दिखाई तो दी नहीं और ना इसमें कोई आजना है क्योंकि ये तो बहुत अच्छी बात है ये तनी शांदार बात है अगर कोई मुझे से कहें कि आप तो डॉक्टर अमबेटकर से भी आगे बढ़ गए आप तो कवीर से भी आगे बढ़ गए आप तो जो संत्वर से उन से आगे बढ़ ग कि उनका बेटा उनसे आगे निकल गया एक बाप क्या चाहता है एक गुरू क्या चाहता है एक अच्छा और सच्छा गुरू और बाप हम ऐसा चाहता है कि उसका सिसे और उसका बेटा उससे आगे निकलना चाहिए और उसके जीते जी निकले तो जाता अच्छा है मरने के बाद तो उसने क्या देखा क्या ने देखा तो खतम होगी काया और जीते जी अगर आगे निकल जाए तो उस बाप की जो च्छाती होती है जो उसकी चैस्ट होती है वो डबल हो जाती है उसका सीना गर्ब से वड़ापे में दमकता है उसकी चाल बदल जाती है जिसका बेटा उससे आगे निकल जाए या जिसकी बेटी उससे आगे निकल जाए जिसकी बच्चे उससे आगे निकल जाए तो मैंने कहा भी ये तो बहुत अच्छी बात है के लोग आपको compliment देते हैं तो कैते कि नहीं, यहाँ negative बात समझते हैं, यहाँ कहते हैं कि अभिमान वाली बात है, गर्व वाली बात है अरे वो मूर्क लोग हैं जो ऐसा गर्व करते हैं, अभिमान करते हैं वो negative लोग हैं, वो खुद तो बाबा साहब से आगे जा नहीं सकते, खुद तो पढ़ नहीं सकते, खुद तो कोशिस करनी सकते, तो औरों की टांग पढ़ दे खीशते हैं, अरे बाबा साहब ने कब कहा, भगवान बुद्ध ने कब कहा, कर्वीर साहब ने कब कहा, जोदिवा फुली ने कब कहा, संत महाप उसने कब कहा मेरे से आगे मत जाना, मेरे इंडर रहना, मेरी गुलामी करना, जितना मैंने बता दिया है वही रुकना, वही में तुम्हा काम हो जाएगा आप पूरी दुनिया को देख लो, जो लोग आज की डियेट में राज कर रहे हैं, या जो राज करने वाले हैं, क्या सब महापुर्सों से आगे नहीं जा रहे हैं, क्या उनकी बात सीख के आगे नहीं बढ़ा रहे हैं, क्या आज के हिसाब से इंप्लिमेंट नहीं कर रहे हैं और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो वो तो आगे बढ़ेंगे नहीं साइंस जो लोग पढ़ते हैं जिस गुरू की साइंस पढ़ते हैं जैसे आइंस्टाइन की साइंस किसी ने पढ़ी कि आइंस्टाइन एक ठोली दी है तो बस महीं रुख जाए क्या scientist, फिर उससे आगे discover नहीं करेगा, तो इससे आगे discover नहीं करेगा, तो कुछ हो गाई नहीं, अगर किसी व्यक्ति ने एक camera बना दिया, और camera बना दिया, और पिर तो नया camera बने गए नहीं, फिर तो और अच्छे camera आएंगे नहीं, जहां तक उस आपको सिखाया है, वह बहुत अच्छा है, वहां तक बहुत जल्दी पहुँचिए, फिर अपनी महरत करके आगे पहुँचिए, तो जो लोग डॉक्टर मवेट कर रिसर्च करके उससे आगे बढ़ रहे हैं, या जो भगवान बूत की रिसर्च कर रहे हैं, या जो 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 लगती है, आपको लगता है, इसमें परिशानी हैं, तो डूप के मर जाएए चुलुबर पानी में, आपको काम करना चाहिए, या लोचना करने की बजाए, आपको आगे बढ़ना चाहिए, आपको अपने बाब दादा की एजूकिशन से आगे एजूकिशन डिस्कवर करने चाहिए, जिंदगी में डवलब्मेंट का इसको कभी खतम नहीं होता, आगे बढ़ने का कोई रास्ता कभी बंद नहीं होता, जो व्यक्ति ये सोचता है, कि महापुरुस ने बता दिया, रास्ता बंद है, वो महापुरुस का कतल करता है, महापुरुस को मारता है, उसका अ आगे जाना, तो कहता है मुझसे आगे जाना, बहुत आगे जाना, क्योंकि तभी तो जीतोगे, तभी तो कुछ चीज मिलेगी, तो जो नारपुर वाले मेरे मित्र हैं, मैं उनको इस बात में बदाई देता हूं, कि लोग उनको कहते हैं, कि वो डॉक्टर अम्मिटकर से भी जादा जानते हैं, उनको जानना चाहिए, ना किवल जानना चाहिए, उनको डॉक्टर अम्मिटकर से आगे के दस्यों हजार लोगों को पैदा भी करना चाहिए, जैसे ही डॉक्टर अम्मिटकर ने आपको पैदा किया, वैसे ही आपको दस्यों हजार लोग पैदा करने चा सरव पर घूमा के कहते हैं के मेरा संत मेरा संत बस यही संत है और यही अंठ है उन搁 उसी में हो जाता है फिर संत भी उनका कुछ नहीं कर सकता उनका अंत्र संत के साथ निश्चित है इसलिए संत से आगे जाना पड़ेगा महापुष से आगे जाना पड़ेगा बावा साब को सारा पड़ डालिए तो बावा साब खतम हो जाते हैं फिर आप स्टार्ट हो जाईए बावा साब से आगे बाबा साब का जो पड़ा लिखा है उसी में मत घूमिये जो बुद्ध ने बताया है वो बहुत मिक्स हो चुका है बहुत उसमें डामाडोल मामला है वो बहुत निकालना पड़ेगा जो जोतिवा फुलुने किया है वो प्योर है तो उसको निकालना पड़ेगा जो खवीर साब का है उसमें घाल मेल हुआ है तो उसको ठीक करना पड़ेगा आप अपने आपको उनका बेटा मानते हैं तो जुमदारी आपकी है आपकी बेटे की आपको आगे निकलना है बाप से धन्यवाद तीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर तीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकत हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैटिल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चे काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भास अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खूब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे ये दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद दंधं सरेन गच्छामी संगम सरनं गच्छामी तूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी तूंतियं पी दम्मं सरनं गच्छामी दूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी तूंतियं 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 पी बुद्धं सरनं गच्छामी तूंति तेती युवें पी धं이가म अम्गार्स सेंवें।